दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी ये समझ नहीं पा रही है कि 19 अप्रैल को वोटिंग है और 19 अप्रैल की वोटिंग से पहले जिस तरीके से पश्चिमी उत्तर प्रदेश का ठाकुर समाज नाराज है, जो लगातार पंचायतें कर रहा है, आखिर उसको मनाया कैसे जाए। परेशानी इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है, दिक्कत इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में चाहे वो सहारनपुर का इलाका हो, चाहे वो मेरठ का इलाका हो, चाहे वो मुजफ्फरनगर हो, क्षत्रिय समाज के लोग लगातार पंचायतें कर रहे हैं। पहले सहारनपुर के नानौता में पंचायत की गई और अब 16 अप्रैल को मेरठ के खेड़ा में पंचायत होने जा रही है। bjp कितनी परेशान है, कितनी टेंशन में है, वो आप इसी बात से समझ लीजिए कि rajnath singh दो बार इस बेल्ट में आकर रैलियां कर चुके हैं। मुख्यमंत्री yogi adityanath बीते 15 दिनों में 4 रैलियां कर चुके हैं, लेकिन ठाकुर समाज है कि मानने को तैयार नहीं है। इतने ज्यादा नाराज हैं ठाकुर समाज के लोग वो कि वो भारतीय जनता पार्टी को वोट न देने की कस्में खा रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी को यह समझ में नहीं आ रहा कि आखिर इस विरोध को रोका कैसे जाए। और दोस्तों, विरोध सिर्फ क्षत्रिय समाज के लोग कर रहे हैं ऐसा नहीं है। त्यागी समाज के लोग, सैनी समाज के लोग, वो भी अपने अपने गांवों में अलग-अलग जगह पर जाकर पंचायतें कर रहे हैं। दोस्तों, अगर मुजफ्फरनगर की बात करें तो मुजफ्फरनगर में 24 गांव ऐसे हैं जो ठाकुर बाहुल्य हैं, जहां ठाकुरों की आबादी है, और वो सारे के सारे गांव भारतीय जनता पार्टी के विरोध में उतर गए हैं। अब विरोध के पीछे की वजह क्या-क्या है? पीलीभीत में आपने प्रत्याशी किसे बनाया? ब्राह्मण को। सहारनपुर में किसे बनाया? ब्राह्मण को। ठाकुर को एक टिकट दिया गया, वो टिकट कहां दिया गया इस चरण में? मुरादाबाद की सीट पर कुंवर सर्वेश को। अब वहां पर भारतीय जनता पार्टी ने कुंवर सर्वेश को टिकट तो दे दिया, लेकिन मुरादाबाद के वोटर्स का यह कहना है कि यह सीट कमजोर है क्योंकि यह सीट पिछली बार भी समाजवादी पार्टी जीती थी, तो ऐसे में यहां पर ठाकुर को टिकट देकर एक ठाकुर नेता को शहीद करने की तैयारी की गई। तो क्या वाकई उत्तर प्रदेश में क्षत्रिय समाज का अपमान हो रहा है? और देखिए जिस तरीके से brij bhushan सिंह के साथ उन पर मुकदमा दर्ज हुआ आचार संहिता का, उनको टिकट नहीं मिल रहा, उसको लेकर भी नाराजगी है। गुजरात में पुरुषोत्तम रूपाला के बयान की वजह से नाराजगी है। यानी पूरे देश में, पूरे देश में क्षत्रिय समाज भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ विरोध का झंडा उठा रहा है। पंचायतें हो रही हैं, लोगों से कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देना है। दोस्तों, अगर ये क्षत्रिय समाज इसी तरीके से नाराज रहा तो इसका असर सिर्फ पहले चरण में है ऐसा नहीं है। ये विरोध की चिंगारी धीरे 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 अगर सातवें चरण तक पहुंच गई, सातवें चरण में पूर्वांचल है और पूर्वांचल में भी क्षत्रिय वोटर्स ठीक-ठाक संख्या में हैं, जिताने हराने की क्षमता रखते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी क्या करे, वो इस क्षत्रिय विरोध को थाम नहीं पा रही है। rajnath singh से लेकर yogi adityanath तक सबको लगा दिया गया है, शौर्य गाथाएं सुनाई जा रही हैं, क्षत्रियों को याद दिलाया जा रहा है कि वो कितने बलिदानी हैं, कितने त्यागी हैं, कितना उन्होंने देश के लिए किया है, लेकिन क्षत्रिय समाज किसी बात को मानने के लिए तैयार नहीं है।
गुजरात का क्षत्रिय समाज अड़ा हुआ है कि पुरुषोत्तम रूपाला का टिकट काटिए। और पश्चिम में तो अलग नाराजगी चल रही है, यहां के क्षत्रिय तो खुलकर कह रहे हैं कि हमको अपमानित किया गया, जनरल वीके सिंह का टिकट काटा गया। और दोस्तों ये पंचायतें भी चल रही हैं, उस बीच खबर यह भी है कि ये पंचायतें 17 तारीख तक, 17 अप्रैल तक लगातार चलेंगी। अलग अलग गांवों में छोटी पंचायतें, बड़ी पंचायतें। और अब पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो पंचायत 16 तारीख को हो रही है मेरठ के खेड़ा में, उसमें सिर्फ पश्चिमी उत्तर प्रदेश नहीं बल्कि पूरा उत्तर प्रदेश और आसपास के राज्य, राजस्थान, गुजरात, उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली, यहां के भी क्षत्रिय समाज के तमाम प्रभावशाली नेता मेरठ की पंचायत में पहुंचने वाले हैं। तो दोस्तों, जो ठाकुर वोट बैंक, जो क्षत्रिय वोटर्स, जो राजपूत समाज भारतीय जनता पार्टी का कोर वोटर हुआ करता था, आज वही विरोध कर रहा है और वो भारतीय जनता पार्टी को वोट ना देने की कस्में खा रहा है। और यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी टेंशन में है। और वजह यह भी है कि भारतीय जनता पार्टी इसी वजह से brij bhushan सिंह के टिकट पर फंसी हुई है कि क्या करे और क्या ना करे।